नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel SAURABH ACADEMY पर। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे UGC NET exam के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है, तो वह कौन सी योग्यताएं हैं जो हमारे पास होनी चाहिए, क्या एज क्राइटेरिया रहता है इसके अंदर, किन सब्जेक्ट्स में हम UGC NET की परीक्षा दे सकते हैं और किस प्रकार से हम UGC NET की तरफ से या भारत सरकार की तरफ से फेलोशिप पा सकते हैं। तो UGC NET की जो परीक्षा होती है दोस्तों, वो दो तरीके से होती है। एक तो सिर्फ आपकी असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए होती है, जिसमें आपको UGC NET का जो एग्ज़ाम है असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए पास करना होता है। और यदि आप हायर स्टडीज़ करना चाहते हैं, पीएचडी करना चाहते हैं और फाइनेंशियली आपको सपोर्ट चाहिए, तो भारत सरकार UGC NET मिल करके आपको फेलोशिप भी देते हैं, जिसमें आपको जूनियर रिसर्च फेलोशिप मिलती है और साथ ही आप एलिजिबल हो जाते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। तो दो प्रकार से होती है परीक्षा इसके अंदर दोस्तों, एक केवल असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए होती है और दूसरी जो होती है वो JRF and assistant professor के लिए। तो यदि आप असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट को आप क्वालिफाई करते हैं, तो जिसमें साधारणतः आपको कम मार्क्स की ज़रूरत होती है, आप कम नंबरों से ही जो है एलिजिबल हो जाते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट के लिए। और यदि आपको जेआरएफ चाहिए, यानी जेआरएफ में आपको क्या सुविधा मिलती है, आपको बेनिफिट ये मिलता है कि आपको पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये महीने भारत सरकार की तरफ से मिलते हैं आपको अपनी हायर स्टडीज़ को कंप्लीट करने के लिए। और यदि आप पीएचडी करना चाहते हैं या और अदर किसी हायर स्टडीज़ के अंदर आप इंटरेस्ट रखते हैं, तो उसके लिए आपको पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये महीने की स्कॉलरशिप दी जाती है। तो दोस्तों जान लेते हैं कि स्कॉलरशिप के बाद हमारा जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो क्या रहता है इसके अंदर। या उससे पहले सबसे पहले आपका जो एग्ज़ाम का जो पैटर्न रहने वाला है दोस्तों वो किस प्रकार से रहता है वो देख लीजिए। इसके अंदर आपके दो पेपर होते हैं, एक जनरल पेपर होता है और दूसरा आपका सब्जेक्ट का होता है। तो सब्जेक्ट, जिस सब्जेक्ट से आपने मास्टर की होती है वहाँ से आपको सौ प्रश्नों को हल करना होता है। प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होता है। और यदि पेपर वन यानी जनरल पेपर की बात करें तो वहाँ पे आपके पचास क्वेश्चंस होते हैं और वो आपके सौ नंबर के होते हैं, यानी कुल मिला के आपको डेढ़ सौ प्रश्नों का उत्तर देना होता है। और जो आपके टोटल मार्क्स होते हैं वो तीन सौ होते हैं। तो तीन सौ में से आपको आ, अपने रैंकिंग देखनी होती है कि आप किस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, लाइक किस चीज़ के लिए एलिजिबल हैं, कि आप केवल असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए पास होते हैं या फिर JRF and assistant professor दोनों के लिए। तो जेआरएफ एंड असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए दोस्तों आपको थोड़ी रैंक हाई चाहिए होती है, थोड़े अंक ज़्यादा चाहिए होते हैं कंपैरेटिवली आपका असिस्टेंट प्रोफेसर यानी UGC NET के लिए। केवल UGC NET के लिए आपको कम मार्क्स चाहिए, UGC NET जेआरएफ के लिए आपको थोड़े मार्क्स ज़्यादा चाहिए होते हैं। तो कुल मिला के इसमें आपको तीन घंटे का समय मिलता है। तीन घंटे के अंदर कोई भी ब्रेक नहीं होता है, कंटिन्यू आपका एग्जाम होता है, ऑनलाइन आपका एग्जाम होता है। ये आपको आ, कोई मैनुअल आपको कोई क्वेश्चन पेपर नहीं मिलता, आपका जो एग्ज़ाम जो कंडक्ट होता है वो आपका ऑनलाइन होता है। तीन घंटे की अवधि में नॉन स्टॉप आपका कंटिन्यू चलता है ये। और मीडियम जो क्वेश्चन पेपर का होता है दोस्तों, आप हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलता है आपको ये। यदि आप सेलेक्ट करते हैं इंग्लिश लैंग्वेज तो आपको इंग्लिश में मिल जाएगा और हिंदी चाहते हैं तो हिंदी में भी मिल जाएगा।
और जो इसकी मार्किंग स्कीम होती है दोस्तों, वो प्रत्येक क्वेश्चन जो आप सही करते हैं वो दो मार्क उसमें आपको मिलता है। और यदि आप किसी भी प्रश्न को गलत कर देते हैं तो उसमें आपको कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ये प्लस पॉइंट है। फॉर एग्जांपल, आपकी परीक्षा में कोई भी प्रश्न अगर डिसक्वालीफाई हो जाता है या कोई भी प्रश्न गलत होता है या फिर उसके ऑप्शंस गलत होते हैं, ऑप्शन जो है उसमें आंसर नहीं होता है, तो वो प्रश्न जो है ड्रॉप कर दिया जाता है, तो उसके अंक सभी को बराबर दिए जाते हैं, यानी प्लस टू मार्क्स आपको उसके भी प्रोवाइड किए जाते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में दोस्तों आप मोटा मोटा देख लीजिए, यदि आपने मास्टर किया हुआ है, आपका मास्टर फाइनल है 55% से, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आप इस पोस्ट को करने के लिए, मतलब इस फॉर्म को भरने के लिए, इस एग्ज़ाम को देने के लिए एलिजिबल हैं। और यदि आप रिजर्व कैटेगरी से हैं, S C S T O B C से, तो आपको 50% अंकों की आवश्यकता होती है। तो ओवरव्यू आप ये देख लीजिए, मास्टर में आपको 55% चाहिए जनरल कैटेगरी से, और S C S T O B C या पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से हैं तो आपको 50% अंकों की आवश्यकता होती है इस परीक्षा में बैठने के लिए। और यदि आपका एग्जाम्पशन चाहते हैं दोस्तों, तो यदि आपने नेट सेट पास किया हुआ है, यानी नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट हो गया आपका और स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट हो गया, तो बहुत सारे जो स्टेट हैं, राज्य हैं, वो अपना खुद के एग्ज़ाम कंडक्ट करवाते हैं, लेकिन ये जो नेट है वो नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, तो ये पूरे भारतवर्ष में जो है लागू रहता है। आपको अलग से किसी भी स्टेट का एग्ज़ाम पास करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपने नेट क्वालिफाई कर लिया है तो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एज लिमिट की। तो जेआरएफ के लिए जो मैंने आपको बताया दोस्तों, जूनियर रिसर्च फेलोशिप, जिसमें आपको पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये महीने की स्कॉलरशिप प्राप्त की प्राप्त होती है गवर्नमेंट की तरफ से, UGC NET की तरफ से। तो इसमें आपकी जो एज लिमिट होती है तो दोस्तों वो होती है आपकी तीस साल। आप तीस वर्ष से अधिक नहीं होने चाहिए। जो भी आपका जो जिस महीने में आपका जो एग्ज़ाम जो है कंडक्ट होता है, फॉर एग्जांपल अभी फरवरी में एग्ज़ाम कंडक्ट हो रहे हैं, तो फरवरी की एक तारीख जो है दो हज़ार तेईस, उसमें आप तीस वर्ष तक के हों या फिर तीस वर्ष से कम के हों। आप ये देख लीजिए, आप जिस वर्ष में आपका जो एग्ज़ाम एग्ज़ाम कंडक्ट होता है जिस माह में, तो उस माह की जो पहली तारीख होती है उस माह की पहली तारीख तक आप तीस वर्ष या उससे कम होने चाहिए जेआरएफ की पोस्ट को अप्लाई करने के लिए। और वहीं अगर आप बात करें असिस्टेंट प्रोफेसर आप बनना चाहते हैं तो वहाँ पर कोई भी एज लिमिट नहीं है, कोई लिमिटेशन नहीं है, आप किसी भी एज में वहाँ पर एग्ज़ाम दे सकते हैं UGC NET का असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। यदि आपको जेआरएफ चाहिए, जूनियर रिसर्च फेलोशिप, यदि आप, आप प्राप्त करना चाहते हैं स्कॉलरशिप पैंतीस चालीस हज़ार रुपये महीने वाली जो मिलती है आपको, तो उसके लिए आपको थोड़ा एज कम चाहिए होता है, तीस साल के अंदर चाहिए होता है। यदि आप रिजर्व कैटेगरी से हैं, S C S T O B C से, तो वहाँ पर आपको पैंतीस वर्ष होती है आपकी मैक्सिमम एज, यानी पाँच साल का आपको वहाँ पर रिलैक्सेशन मिल जाता है। और यदि आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको तीस वर्ष या उससे कम होना चाहिए। यदि आप रिजर्व कैटेगरी से हैं तो आपको वहाँ पर पैंतीस वर्ष या उससे कम होने चाहिए आप।